मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ कि आप मनुष्य कोख में पैदा लिए हैं और मनुष्य की जो शक्ति है वो अद्भुत है। इसीलिए पृथ्वी जो पहले केवल जंगलों से घिरा था और मनुष्य जानवरों की तरह रहता था, मनुष्य ने अपने सुख सुविधा के लिए नए नए अनुसंधान आविष्कार किए और आज ये फकीर योगी वीरेंद्र योगी भी पूरे विश्व से जुड़ा हुआ है। इंटरनेट है, टेलीविज़न है, एरोप्लेन है, सैटेलाइट्स है, यहाँ तक कि लोग अंतरिक्ष में जा रहे हैं, चंद्रमा तक उतर चुके हैं और मार्स जाने की बात हो रही है। इसमें बहुत सारे महापुरुषों का योगदान है, लेकिन जो उतने महान वैज्ञानिक नहीं हुए वो कम से कम अपने ज़िंदगी में अपने रोज़मर्रा की आवश्यकताओं के लिए तो ज़रूर ही संघर्ष करके उपलब्धि प्राप्त कर सकते हैं। इसीलिए मैं आप सबों को बोलता हूँ, जो शक्ति राइट ब्रदर्स में थी, जो शक्ति एलोन मस्क में है, स्टीव जॉब में है, वही शक्ति आप में है। लेकिन आवश्यकता इस बात की है कि आप अपने जीवन में लक्ष्य निर्धारित किए हैं और लक्ष्य को पाने के लिए अश्रु श्वेत रक्त से लथपथ होते हुए दिन रात प्रयत्न करते हैं। क्या आप में आत्मविश्वास है? क्या आप में मर मिटने की तमन्ना है? क्या आप में इतना जोश है कि आप ये बोलें तू जिंदा है तो जिंदगी की जीत में यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। स्वर्ग को उतारने की तमन्ना है तो मैं आपको बताता हूं कि ये बिल्कुल संभव है, लेकिन डरना नहीं है। निर्भीक होके सत्य की तरफ बढ़ना है, कमर कस लेना है। लक्ष्य के लिए जो भी साधनों की आवश्यकता है उसके लिए आपको सहयोग लेना पड़ेगा और भागीरथी प्रयत्न करते हुए अपने लक्ष्य को आप पा सकते हैं। तुलसीदास ने कहा, सकल पदार्थ यही जग माही, कर्महीन नर पावत नाही। मीन्स इस पृथ्वी पर हर व्यक्ति के लिए दुनिया की सारी संपदाओं प्रकृति ने दिया है, लेकिन वो उसी के लिए है जिसमें दम हो कि उसको पाने की तमन्ना से प्रेरित होते हुए कठोर परिश्रम करे और उसे पा सके। हिंदुस्तान की शहर जमीन पर भी आप देखेंगे कि विभिन्न क्षेत्रों में मनुष्य ने बहुत सारे आविष्कार किए। टेनिस का क्षेत्र हो, विज्ञान का क्षेत्र हो, साहित्य का क्षेत्र हो, आप देखेंगे रमन ने तो सीवी रमन रमन इफेक्ट पैदा करके नोबेल प्राइज जीते 1930 में। रविन्द्रनाथ टैगोर मेरे गुरु ने जीता गीतांजलि के लिए नोबेल प्राइज 1913 में।
Meghnad Saha, S N Bose, even Subhash Bose, अनेक ऐसे महान विभूति हुए जो विभिन्न क्षेत्रों में भारत की कोख को मर्यादित किया, सम्मानित किया। इसीलिए मैं आपको निवेदन करता हूँ कि वो व्यक्ति असफल होता है जो कमज़ोर होता है, डरपोक होता है, कायर होता है, बुजदिल होता है, वो किसी भी क्षेत्र में महान बन नहीं सकता। क्योंकि शक्ति का जो सामर्थ्य होता है, आत्मविश्वास, तुम्हें कोई अपंग रहते हुए उठा के चंद तक नहीं पहुंचाएगा। तुम्हें अपने बाजुओं में ताकत होनी चाहिए, तुम्हारी अपने मस्तिष्क में अद्भुत अग्नि ज्वाला होनी चाहिए, तुम्हारे मस्तिष्क में वो ज्वार भाटा होना चाहिए, तुम्हारे मस्तिष्क में वो होना चाहिए मारतंड की शक्ति, ठनके से ठनकते हुए तुम्हारी बुलंदी, तभी तुम विजयी हो सकते हो, तभी तुम विजयी हो सकते हो। इसीलिए कहा, जिन खोजा तिन पाइयां गहरे पानी पैठ, जिन खोजा तिन पाइयां गहरे पानी पैठ, जो भौरा डूबन रहा किनारे बैठ, मन के हारे हार है मन के जीते जीत, कहे कबीर गुरु पाइए मन ही के प्रतीत, तेरा मन दर्पण कहलाए। दुनिया में देखोगे हिंदुस्तान की सरजमीन पर आज का जो प्रधानमंत्री है वो गरीब कोख में पैदा हुआ, उसके माता पिता बिल्कुल गरीब थे, उसके पिताजी तो चाय बेचते थे। इवन ये फकीर योगी वीरेंद्र योगी, इसके पिताजी तो चरवाहे थे, भैंस गाय चराते थे, बकरी बोतू लेके घूमते थे। लेकिन आज एक सम्मानित जीवन जी रहा हूँ, मस्तिष्क का विकास किया, जहाँ गया प्रचंड ज्वाला से अपने स्वावलंब के आधार पर जो भी कार्य दिया गया उसको ऐसा किया कि दूसरा नहीं कर सकता। इसलिए नहीं कि वो नहीं कर सकता, मैं गुरुओं का गुरु, इसीलिए हमारे गुरुदेव मुझे कभी कभी गुरु घंटाल भी बोल दिए। तो प्यारे दोस्तों, जागो। अगर आप अभी तक फेल हो गए हो तो चिंता मत करना, बहुत सारे अनुभव प्राप्त हुए हैं, उस अनुभव का प्रयोग करते हुए आगे बढ़ो और सफलता तुम्हारे इंतजार कर रहा है। और जाते जाते ये भी बता देता हूँ, ये मत सोचना कि कोई वैज्ञानिक हो, कोई प्रधानमंत्री हो, कोई राष्ट्रपति हो या कोई बहुत बड़ा क्रिकेटर हो या टेनिस प्लेयर हो, जीवन उसी का सफल है। सफल जीवन उसका होता है जो फकीर योगी वीरेंद्र योगी की तरह स्वामी विवेकानंद के पद चिन्हों पर चले, शांति और खुशहाली से शरीर से स्वस्थ रहे, मन से पवित्र रहे और सच्चे कार्य करते हुए मानवता के कल्याण के लिए जीवन को समर्पित करे। यही जीवन का संदेश होता है। और याद रखना, निराशा सबसे बड़ी भूल है, निराशा तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है। निराश होने के बदले कर्म करो।
अश्रु से रक्त से होते हुए, लथपथ होते हुए आगे बढ़ो, न कभी रुको, न कभी मुड़ो, न कभी पीछे मुड़ को देखो, न किसी के सामने भीख मांगो। भीख मांगना है तो खुद से मांगो। तुमसे बड़ा तुम्हारा कोई हितैषी नहीं, तुमसे बड़ा कोई तुम्हारा समर्थन करने वाला नहीं। इसीलिए मेरे दोस्त हरिवंश राय की बच्चन की कविता सुनाता हूँ। वृक्ष भले हो बरे, वृक्ष भले हो बरे, हो घने हो खरे, वृक्ष भले हो बरे, हो घने हो खरे, एक पत्र छाँव भी मांग मत, मांग मत, मांग मत। अग्निपथ, अग्निपथ, अग्निपथ। तू न कभी थकेगा, तू न कभी रुकेगा, तू न कभी मुरेगा। कर शपथ, कर शपथ, कर शपथ। अग्निपथ, अग्निपथ, अग्निपथ। ये महान दृश्य है, चल रहा मनुष्य है। ये महान दृश्य है, चल रहा मनुष्य है। अश्रु श्वेत रक्त से लथपथ, लथपथ। अगर कोई असफल हुआ है तो चुनौती समझो, और सफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। कुछ किए बिना ही यूं ही जय जयकार नहीं होती। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। जागो, खुश रहो, शांत रहो। ओम शांति।